हाय दोस्तों, आपके अपने चैनल Study Chhattisgarh में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास से लेकर ब्रिटिश साम्राज्य में छत्तीसगढ़ राज्य के विलय तक छत्तीसगढ़ राज्य में जो प्रथम व्यक्तित्व जिनका प्रथम स्थान रहा है, आज इन्हीं तथ्यों पर बात करेंगे। और दोस्तों, मैं जो वीडियो बना रहा हूँ वे सभी तथ्य किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। साथ ही कुछ नए प्रश्न भी हैं जो भावी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, पहला पॉइंट है छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास का स्रोत राजिम अभिलेख से मिलता है, जो संबंधित है विलासतुंग से। दोस्तों, आपसे प्रश्न पूछेगा कि राजिम अभिलेख किससे संबंधित है, तो वह विलासतुंग से संबंधित है और इसमें छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास की जानकारी हमें प्राप्त होती है। तो यह भी आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास की जानकारी किस अभिलेख में प्राप्त होती है, तो राजिम अभिलेख से हमें प्राप्त होती है। और यह किससे संबंधित है, तो यह विलासतुंग से संबंधित है। और जो विलासतुंग है वो नलवंशी प्रसिद्ध शासक था और इनके द्वारा राजिम में राजिम लोचन मंदिर का निर्माण कराया गया है। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ का प्रथम इतिहासकार। तो छत्तीसगढ़ का प्रथम इतिहासकार बाबू रेवाराम जी हैं। इनके द्वारा लिखित ग्रंथों में हैहयवंशी शासकों के इतिहास की जानकारी मिलती है, इसलिए इन्हें छत्तीसगढ़ का प्रथम इतिहासकार माना जाता है। दोस्तों, अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ का प्रथम पुरातत्ववेत्ता लोचन प्रसाद पांडे जी हैं। पंडित लोचन प्रसाद पांडे प्रथम पुरातत्ववेत्ता के साथ ही साथ छत्तीसगढ़ के बहुत ही प्रतिभावान साहित्यकार के रूप में जाने जाते हैं। पंडित लोचन प्रसाद पांडे छत्तीसगढ़ के प्रथम नाटककार और इनकी रचना कालीकल है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के प्रथम व्यक्तित्व का जो अगला पार्ट होगा वह छत्तीसगढ़ साहित्य व साहित्यकार पर आधारित होगा। यह अगला पार्ट भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, क्योंकि Chhattisgarh P S C, Chhattisgarh Vyapam, Chhattisgarh police सभी एग्जाम में छत्तीसगढ़ का साहित्य एवं साहित्यकार सिलेबस में होता ही है। इसलिए यह पार्ट जो कि इस वीडियो के बाद अपलोड कर दिया जाएगा, उसे भी जरूर देखें। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक तो बनता ही है, और यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों, अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ में प्रथम ईंटों से निर्मित मंदिर का निर्माण तो वाष्टा देवी ने कराया था। वाष्टा देवी मगध के मौखरी राजा सूर्यवर्मा की पुत्री के साथ ही पांडुवंशी शासक हर्षगुप्त की पत्नी थी और हर्षगुप्त की स्मृति में ही रानी वाष्टा देवी ने सिरपुर में लक्ष्मण मंदिर का निर्माण कार्य प्रारंभ कराया था। दोस्तों, ये डबल स्टार का क्वेश्चन है। डबल स्टार का इसलिए क्योंकि छत्तीसगढ़ में प्रथम ईंटों से निर्मित मंदिर कौन सा है, तो वह है लक्ष्मण मंदिर। इसका निर्माण किसने कराया, तो वाष्टा देवी ने। वाष्टा देवी किसकी पुत्री थी, तो मगध के राजा मौखरी राजा सूर्यवर्मा की पुत्री थी। और किसकी पत्नी थी, तो पांडुवंशी शासक हर्षगुप्त की पत्नी थी। तो इस प्रकार के प्रश्न बार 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 आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, CGPSC, CG Vyapam या छत्तीसगढ़ स्टेट का कोई भी एग्जाम हो।
अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ का प्रथम राजवंश। तो छत्तीसगढ़ का प्रथम राजवंश राजसूत तुल्य वंश था, राजर्षि तुल्य वंश, इसे सूर्यवंश के नाम से भी जाना जाता है। इस वंश का जो काल है वह पांचवीं से छठवीं शताब्दी तक था और इसकी राजधानी आरंग थी। छत्तीसगढ़ आने वाला चीनी यात्री वेनत्यांग था। वेनत्यांग छत्तीसगढ़ छह सौ उनतालीस ईस्वी में महाशिवगुप्त बालार्जुन के समय काल में आया था। इसी समय वेनत्यांग ने सिरपुर और मल्हार की यात्रा की थी। वेनत्यांग के यात्रा का वर्णन अपनी पुस्तक सीयूकी में किया है, जिसमें छत्तीसगढ़ को किया सलो किया सलो के नाम से वर्णित किया है। तो दोस्तों आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि छत्तीसगढ़ जब छत्तीसगढ़ आने वाला चीनी यात्री जो कि वेनत्यांग था, और वेनत्यांग ने अपनी पुस्तक सीयूकी में इस क्षेत्र छत्तीसगढ़ क्षेत्र को किस नाम से उल्लेखित किया है, तो वह आपका उत्तर होगा किया सलो। इस प्रकार के आपसे प्रश्न पी एस सी या व्यापम द्वारा पूछे जा सकते हैं। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ में नरबलि का लिखित साक्ष्य, तो यह मधुरांतक देव के समय प्राप्त हुआ है। मधुरांतक देव छिंदक नागवंशी शासक था और इसकी राजधानी थी वह चक्रकोट थी। चक्रकोट मतलब वर्तमान अभी चित्रकूट। और छिंदक नागवंशी राजा भोगवती पुरेश्वर की उपाधि धारण किया करते थे। अगला पॉइंट है कलचुरी से सर्वप्रथम संघर्ष करने वाला राजवंश, तो यह मैकल के पांडुवंश थे। मैकल के मैकल के पांडुवंश जिनकी राजधानी थी अमरकंटक। दोस्तों यह क्वेश्चन आया हुआ है CGPSC में, इसलिए मैं यहाँ पर नोट कर दिया हूं। कलचुरियों का छत्तीसगढ़ में प्रथम आगमन, तो दोस्तों अभी हाल ही में व्यापम द्वारा पूछा गया था यह प्रश्न कि कलचुरियों का प्रथम आगमन कब हुआ था छत्तीसगढ़ में, तो यह नौ सौ पंचानवे ईस्वी में। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ में कलचुरी वंश का प्रथम शासक, तो छत्तीसगढ़ में कलचुरी वंश का प्रथम शासक जो कि कलिंगराज है। कलिंगराज जो कि छत्तीसगढ़ में कलचुरी वंश का वास्तविक संस्थापक था, इसने अपनी राजधानी तुम्माड़ को बनाई जो अभी वर्तमान कोरबा जिले में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट, प्रथम कलचुरी शासक जिन्होंने रतनपुर को अपनी राजधानी बनाया। तो दोस्तों अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि कलिंगराज जो तुम्माड़ को अपनी राजधानी बनाया और कलिंगराज और कमल राज नाम के दो राजाओं ने, शासकों ने, कलचुरी शासकों ने वहां पर राज किया। उसके बाद जो रत्नराज प्रथम थे, इन्होंने रतनपुर को राजधानी बनाया, रतनपुर नगर को बसाया और एक हज़ार पचास में इन्होंने रतनपुर को प्रथम बार राजधानी बनाई। प्रथम कलचुरी शासक जिन्होंने कोसंगा कोसगई को राजधानी बनाया, तो दोस्तों बाहेंद्र साय जो कि कोसंगा कोसगई क्षेत्र, छुरी कोसगई क्षेत्र जो कि वर्तमान अभी कोरबा जिले में स्थित है, कुछ समय के लिए इन्होंने अपनी राजधानी बनवाया था।
त्रिपुरी की अधीनता त्रिपुरी की अधीनता अस्वीकार करने वाला प्रथम कलचुरी शासक जो कि जाजलदेव प्रथम था। दोस्तों यह डबल स्टार का क्वेश्चन है क्योंकि ये बार बार CGPSC Vyapam द्वारा बार बार पूछा जाता है। तो इसके बारे में कुछ आपको मैं जानकारी दे देता हूं कि जो जाजलदेव प्रथम है इन्होंने छिंदक नागवंशी शासक सोमेश्वर देव को हराया था, उड़ीसा के शासक भुजबल को हराया था। जाजलदेव प्रथम ने त्रिपुरी की अधीनता को अस्वीकार करते हुए अपने नाम के स्वर्ण और तांबे के सिक्के प्रचलित कराए थे और इन्होंने स्वर्ण सिक्कों पर श्रीमद जाजल्यदेव श्रीमद जाजल्यदेव तथा गज गज शार्दुल अंकित करवाया था। तो इस प्रकार यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट, कलचुरियों की रायपुर शाखा जो कि लहरू शाखा के नाम से भी जानी जाती है कि संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों कलचुरियों की जो लहरू शाखा जो कि परंपरागत रूप से केशवदेव ही संस्थापक है, परंतु आयोग द्वारा इसका उत्तर रामचंद्र देव लिया गया है। तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों के विकल्प के आधार पर प्रश्नों को विकल्प के आधार पर आपको सही उत्तर चुनना होगा। आयोग का पेपर है तो रामचंद्र देव ही उत्तर मानिए और व्यापम का है तो केशवदेव उत्तर लिया जा सकता है। अगला पॉइंट, छत्तीसगढ़ में प्रथम मराठा आक्रमणकारी। तो छत्तीसगढ़ में प्रथम मराठा आक्रमणकारी भास्कर पंत था जो कि नागपुर का भोसला सेनापति था और पतन के कगार पर पहुंच चुके हैहयवंशी शासन का लाभ उठाकर इसने सत्रह सौ इकतालीस में रतनपुर राज्य पर आक्रमण किया। यहाँ के राजा रघुनाथ सिंह जो कि वृद्ध हो चुका था और इसने बिना कुछ बिना युद्ध किए समर्पण कर दिया। इस प्रकार रतनपुर शाखा का अंतिम कलचुरी शासक रघुनाथ सिंह था। और यह क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ में प्रथम मराठा आक्रमणकारी भास्कर पंत, तो इसने रतनपुर पर कर कब आक्रमण किया? तो इसका उत्तर होगा सत्रह सौ इकतालीस में। नेक्स्ट पॉइंट, छत्तीसगढ़ का प्रथम मराठा शासक बिंबाजी भोसले था। सत्रह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ सतासी तक इन्होंने छत्तीसगढ़ में प्रत्यक्ष रूप से शासन किया और कलचुरियों की जो राजधानी थी रतनपुर उसे ही अपनी राजधानी बनाई। इस प्रकार मराठों का छत्तीसगढ़ में प्रथम राजधानी रतनपुर हुई। और बिंबाजी जो भोसले हैं उनकी जो तीन पत्नियां थी, आनंदीबाई, रमाबाई और उमाबाई, जिसमें से जो उमाबाई है वह बिंबाजी के साथ सती हुई थी। तो दोस्तों इस प्रकार का प्रश्न CGPSC और CG Vyapam द्वारा पूछा जाता है और यह क्वेश्चन पूछ चुका है कि उसकी कितनी पत्नियां थी। अगला प्रश्न है छत्तीसगढ़ का प्रथम सूबेदार। तो छत्तीसगढ़ में का प्रथम सूबेदार था महिपत राव दिनकर। जो सूबेदारी जो प्रथा है वो वेंकोजी द्वारा लाई गई थी। वेंकोजी भोसला के द्वारा सूबेदारी प्रथा प्रारंभ की गई जो अठारह सौ सतासी से लेकर अठारह सौ अठारह तक चली थी, जिसमें अंतिम सूबेदार था यादव राव दिनकर था और इसमें कुल आठ सूबेदार हुए। नेक्स्ट पॉइंट, छत्तीसगढ़ का प्रथम डिप्टी कमिश्नर। तो छत्तीसगढ़ का जो प्रथम डिप्टी कमिश्नर था वह चार्ल्स इलियट था।
दोस्तों इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि तेरह मार्च अठारह सौ चौरासी सॉरी अठारह सौ चौवन को जब लॉर्ड डलहौजी ने हड़प नीति के तहत नागपुर राज्य को ब्रिटिश राज्य में मिला लिया था, इस दौरान छत्तीसगढ़ के प्रमुख अधिकारी के रूप में डिप्टी कमिश्नर की नियुक्ति की गई। इस प्रकार यह प्रथम डिप्टी कमिश्नर चार्ल्स इलियट था छत्तीसगढ़ में। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ का प्रथम अंग्रेज अधीक्षक। तो छत्तीसगढ़ का प्रथम अंग्रेज जो अधीक्षक था वह कैप्टन एडमंड था। तो दोस्तों इसके बारे में है कि सन अठारह सौ अठारह में तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में मराठा बुरी तरह पराजित होने के बाद मराठा प्रतिनिधि अप्पा साहब ने अंग्रेजों की सहायक संधि स्वीकार कर ली, जो कि रघुजी तृतीय के वयस्क होने तक के लिए लागू रहेगा। इसी के तहत छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ अठारह सौ अठारह में पहली बार अंग्रेजी शासन के अधीन हुआ और छत्तीसगढ़ के प्रशासन के लिए ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट जो कि अधीक्षक की नियुक्ति की गई और इन्हें नागपुर के रेसिडेंट के अधीन कार्य करना पड़ता था। दोस्तों यह क्वेश्चन पी एस सी में पूछा गया था। रायपुर में प्रथम पोस्ट मास्टर, तो इसका नाम था स्मिथ। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ में प्रथम जिलेदार। तो छत्तीसगढ़ में जो प्रथम जिलेदार है वह अप्पा राव दिनकर हैं और कुल आठ जिलेदार हुए थे और इसमें से जो अंतिम जिलेदार है वह गोपाल राव हैं। नेक्स्ट, अंग्रेजों द्वारा छत्तीसगढ़ के लिए गठित प्रथम प्रादेशिक सेना का कमांडर जो कि कैप्टन मार्क्सन था। यह भी प्रश्न पी एस सी द्वारा पूछा गया है। छत्तीसगढ़ का प्रथम शहीद, तो छत्तीसगढ़ का जो प्रथम शहीद है वह वीर नारायण सिंह जी हैं। दोस्तों जो वीर नारायण सिंह जी जो हैं, जो कि बलौदा बाजार में सोना खान के जमींदार थे और यह बिंझवार जाति के थे और यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे एग्जाम की दृष्टि से, क्योंकि बार बार इसके प्रश्न पूछते पूछा जाता है। अभी हाल ही में पी एस सी में जो एक प्रश्न पूछा गया था कि इन्हें पहली बार जेल में कब डाला गया, तो इस प्रकार के बहुत ही डीप डीप क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम केवल तथ्यों की बात कर रहे हैं, इसलिए आपको मैं कुछ कुछ फैक्ट बता देता हूँ इसके बारे में कि जो वीर नारायण सिंह जो बिंझवार जाति के थे, सोना खान के जमींदार थे और अठारह सौ छप्पन में जब अकाल पड़ा था, सोना खान जमींदारी में जब अकाल पड़ा था, तो इन्होंने अकाल पीड़ितों के लिए कसडोल के व्यापारी माखन लाल के यहाँ गोदाम में अनाज लूटकर बांट दिया था इन्होंने, और इसी कारण इन्हें चौबीस अक्टूबर अठारह सौ छप्पन, जो कि अभी व्यापम द्वारा पूछा सॉरी cgpsc द्वारा पूछा गया था प्रश्न, तो चौबीस अक्टूबर अठारह सौ छप्पन को इन्हें पहली बार जेल में डाल दिया गया था।
लेकिन अठारह सौ सत्तावन में भटगांव भटगांव बिलाईगढ़, देवरी और कटंगी के जमींदारों की सहायता से लेफ्टिनेंट स्मिथ के द्वारा गिरफ्तार फिर से गिरफ्तार कर लिया गया और दस दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को रायपुर के जय स्तंभ चौक में इन्हें फांसी दे दी गई। तो इस प्रकार ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जिस बात को भी मैंने बोला या जिस इसे आप दोबारा रिवाइज करके भी सुन सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो भी डेट है इसका। तो ये डबल स्टार का ही क्वेश्चन है हमारे छत्तीसगढ़ के लिए। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ की एकमात्र महिला शासिका। तो छत्तीसगढ़ की जो एकमात्र महिला शासिका है महारानी प्रफुल्ल कुमारी देवी है और इनका जो राज्य अभिषेक हुआ था उन्नीस सौ बाईस में, जब वो बारह वर्ष की थी तब इनका राज्य राज्याभिषेक किया गया था। तो इस प्रकार यह छत्तीसगढ़ की प्रथम व एकमात्र महिला शासिका के नाम से जाना जाता है। यह काकती वंश से संबंधित है। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला विद्रोहिणी जो कि रानी चोलिस है। इन्होंने अपने पति भैरमदेव के खिलाफ विद्रोह किया था। प्रथम बार बस्तर में भोसला आक्रमण तो वो नीलू पंत के द्वारा किया गया था। नीलू पंत द्वारा प्रथम बार बस्तर में आक्रमण किया गया और इस समय यहाँ का जो शासक था वो दलपत देव था। इस आक्रमण के परिणाम स्वरूप राजधानी बस्तर से जगदलपुर स्थानांतरित किया गया था दलपत देव के द्वारा। दोस्तों, इन सभी तथ्यों की पी डी एफ आप हमारे telegram channel पर प्राप्त कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिया गया है। वीडियो अंत तक देखिए और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। नेक्स्ट पॉइंट, अंग्रेजों के अप्रत्यक्ष शासनकाल में बस्तर का पहला शासक तो यह महिपाल देव था। महिपाल देव जो कि काकती वंश का शासक था। और दोस्तों अठारह सौ अठारह से अठारह सौ तीस तक का जो समय था जो कि अंग्रेजों के अप्रत्यक्ष शासनकाल, छत्तीसगढ़ में अप्रत्यक्ष शासनकाल था। अतः यह कहा जा सकता है कि महिपाल देव अंग्रेजों के अप्रत्यक्ष शासनकाल में बस्तर का पहला शासक था। अगला पॉइंट, अंग्रेजों के अधीन पहला शासक जो कि भैरमदेव था। भैरमदेव का शासनकाल अठारह सौ तिरपन से अठारह सौ इक्यानवे तक था और इसी समय में अठारह सौ चौवन को डलहौजी की हड़प नीति के तहत मराठा साम्राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था। नागपुर के साथ ही छत्तीसगढ़ भी प्रत्यक्ष रूप से अंग्रेजी शासन में अधीन आ चुका था। भैरमदेव के समय ही छत्तीसगढ़ संभाग का डिप्टी कमिश्नर चार्ल्स एलियट प्रथम यूरोपीय था जो बस्तर आया था। तो इस प्रकार भैरमदेव के बारे में ये सब बातें हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं।
प्रथम अंग्रेज यात्री मिस्टर ब्लंट, जो कि सत्रह सौ पंचानवे में जिन्होंने बस्तर के सीमावर्ती क्षेत्रों में यात्रा की। तो कहाँ यात्रा की थी? सीमावर्ती क्षेत्रों में कांकेर की यात्रा की थी। प्रथम अंग्रेज यात्री मिस्टर ब्लंट सत्रह सौ पंचानवे। और दोस्तों इसी समय जो है भोपालपट्टनम संघर्ष हुआ था सत्रह सौ पंचानवे में। प्रथम विद्रोह जिसमें अंग्रेजों की हार हुई थी। तो दोस्तों यह कोई विद्रोह था, कोई विद्रोह जो कि अठारह सौ उनसठ में हुआ था। इस समय जो शासक था वो भैरामदेव था और इस विद्रोह का जो नेता था वो नांगुर दोला था। और इसका जो नारा था, इस विद्रोह का जो नारा था वह एक साल वृक्ष और एक सिर के बराबर, यह इस विद्रोह का नारा था। ब्रिटिश रियासत में विलय होने वाली प्रथम रियासत, तो ब्रिटिश रियासत में विलय होने वाली प्रथम रियासत जो कि रायगढ़ रियासत थी। भारतीय संघ में विलय हेतु भारतीय संघ में विलय हेतु छत्तीसगढ़ की सबसे पहले स्वीकृति देने वाली रियासत तो खैरागढ़। दोस्तों नोट ध्यान दीजिएगा, स्वीकृति देने वाली पहली रियासत खैरागढ़ और शामिल होने वाली पहली रियासत शामिल होने वाली रियासत रायगढ़। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है। इस स्वीकृति देने वाली रियासत खैरागढ़, शामिल होने वाली रियासत रायगढ़, भारत संघ में विलय हेतु। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पर। धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।